मैं खुशिरो आपका स्फागित करती हूँ आग बार बार नी गौसिब में भाई पूजा भट के बारे में मैंने आप लोगों को बताया था कि जब भी मुझ खोलती है थोड़ी नेगिटिव जरूर हो जाती है यहां पर फुकरा इंसान के सामने जूट बोलती हुए नजराई जबकि रैंकिंग टास्क हो रहा है हाला कि रैंकिंग जो है जनता ने कर दी है इसका रिजल्ट जो है सामने बहुत जल्द आएगा पर घरवालों को भी ये टास्क दिया गया है जहां पर जो जिया है जो जददिध है और जो मनीशा है और अविनाश है वो मानते हैं कि फुकर इंसान जो है वो रैंकिंग वन पे है पर जब actually मैं खुद की बारी आ रही है पूजा भट की तब वो बोलती है कि मैं अपने आपको कोई रैंकिंग ही नहीं दूँगी क्योंकि जनता जो है वो सब चीज़े करती है और जनता ने मुझे एक नंबर पे ही रखा था जब की जब मतलब की जब वो स्टेज पे आये थे जनता ने एक नंबर पे जो है फुकरा इंसान को रखा था और वहीं पर जो है ये जूट बोल रहे है कि जनता ने इनको इनको तो खेरात में डेड़ लाख रुपे नियर बाई कोई दे दिया था और वहाँ पर आके इन्होंने इतना महेंगा बेड़ खरीद लिया और जब अपनी आपको कोई रैंकिंग नहीं दे रही है दूसरों के लिए अटक रही है और जब फुकरा इंसान को फर्स्ट रैंकिंग जा रही है तब उसके लिए अटक रही है कि तुम नहीं हो यहाँ जूट पर जूट बोले जा रही है हलाग यहाँ पर यह घरवाले जो है आपस में डिसाइड ही नहीं कर पा रहे हैं कि रैंकिंग वान पर कौन होगा रैंकिंग टू पर कौन होगा जहाँ पर पूजा के उपर आती है बात तो कभी बोल देती कि मैं साथ मैं मेरे को दे दो क मैं को बात नहीं को कोई फरक नहीं पड़ता जब दूसरए के पास जा रहा है तर्फर वो बोल सकती कि आखिरकार छे नंबर पे कौन है भही complicated है न बज़ेगी इनकी class लगेगी इनकी सलमान खान के हाथ इसी के साथ मैं लेती हूँ जाज़त नमस्षिकार